जय हिंद, नमस्कार all the NDA aspirants. I hope आप सभी लोग बहुत ही शानदार और जबरदस्त होंगे। मैं समीर त्रिपाठी आपका हिस्ट्री एजुकेटर स्वागत करता हूं defence wallah के इस यूट्यूब चैनल पर। और आज इस वीडियो में मैं सभी एनडीए एस्पिरेंट्स के लिए एक थॉरो वीडियो लेकर आया हूं जहां पर आप पूरे एग्जाम पैटर्न को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। पर्टिकुलरली आप समझ सकते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट में से कितने सवाल पूछे जाते हैं, एग्जाम syllabus क्या-क्या है, हमें किन एस्पेक्ट्स पे ज़्यादा फोकस करना है और आखिर एनडीए की मार्किंग स्कीम कैसी होती है। और वीडियो के एंड में आपके लिए एक छोटा सा सरप्राइज भी है। So this video is a must video for all the NDA aspirants जो आने वाले वक्त में अपना एग्जाम देने वाले हैं, क्योंकि किसी भी एग्जाम को देने से पहले सबसे जरूरी होता है उस एग्जाम के बारे में जानना और अपने syllabus को थॉरली समझना। तो इस वीडियो में हम उसी syllabus को बहुत डिटेल में समझने वाले हैं और जानने वाले हैं। सबसे पहले बात करूं अगर NDA exam की, तो आप सभी को पता होगा कि NDA exam की कंडक्टिंग बॉडी यूपीएससी होती है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, और ये एग्जाम साल में दो बार होता है, दो सर्कल्स में होता है। बात करूं इस एग्जाम के पैटर्न की, तो आपको ये नोटिफिकेशन से ही मैं कटआउट्स लेकर आया हूं, जो एनडीए का ऑफिशियल नोटिफिकेशन होता है वहीं से हम सारी चीजों को देखकर समझेंगे। बात करूं अगर सब्जेक्ट की, तो हम एनडीए के पेपर को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। एक पेपर होता है मैथमेटिक्स का और ये ढाई घंटे का होता है, इसके टोटल मार्क्स होते हैं 300। तो मैथमेटिक्स का पेपर अलोन होता है और इसके 300 मार्क्स होते हैं। नेक्स्ट पेपर हमारा होता है जनरल एबिलिटी टेस्ट, जिसे जीएटी भी बोलते हैं हम लोग। सेम इसका टाइमिंग भी टू एंड हाफ आवर्स ही होता है और इसके मार्क्स होते हैं 600। तो weightage it is carrying is 600। दोनों को जोड़ दें तो हमारी टोटल रिटन टेस्ट के मार्क्स हमारे पास आ रहे हैं 900 मार्क्स, और बचे हुए 900 मार्क्स हमारे एसएसबी टेस्ट या फिर इंटरव्यू, उन दोनों में से जोड़कर हमें बाकी के 900 मार्क्स दिए जाते हैं। तो हमारा पूरा एग्जाम जो है वो 1800 मार्क्स का हो रहा है, जहां पर हमारा रिटन टेस्ट जो हो रहा है वो 900 मार्क्स का और एसएसबी टेस्ट जो हो रहा है वो अगेन 900 मार्क्स का। इस वीडियो में हम फोकस करने वाले हैं ओनली रिटन टेस्ट के बारे में। अब मैं अगर आपको बताऊं रिटन टेस्ट में भी, तो सर हमारे पास पहले आता है मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स में हमें 300 मार्क्स मिल रहे हैं। मैथमेटिक्स में मार्किंग स्कीम थोड़ी सी अलग होती है as compare to GAT test. अगर मैं मैथमेटिक्स की बात करूं तो हमारे पास टोटल 120 क्वेश्चंस होते हैं। मैथमेटिक्स में हमारे पास 120 सवाल होते हैं, जिनमें हमें 2.5 नंबर मिलता है हर सही आंसर के लिए और 0.83 मार्क्स डिडक्ट होता है हर गलत आंसर के लिए। तो 120 question, 2.5 marks for every right answer और 0.83 मार्क्स डिडक्ट होते हैं हर गलत आंसर के लिए। टोटल मार्क्स हमारे होते हैं 300। अगर मैं बात करूं जीएटी टेस्ट की, तो जीएटी टेस्ट भी हमारा दो मार्क्स, दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। पहला होता है इंग्लिश और दूसरा होता है जनरल अवेयरनेस। टोटल 150 क्वेश्चन हमसे जीएटी में पूछे जाते हैं। जीएटी में 50 क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं इंग्लिश के और बाकी के 100 क्वेश्चन हमारे होते हैं जनरल अवेयरनेस के। यहां पर मार्किंग स्कीम मैथमेटिक्स से अलग होती है। जीएटी पेपर में आपको हर सही आंसर के लिए मिलते हैं 4 नंबर और हर गलत आंसर के लिए आपका माइनस होता है 1.3 मार्क्स। तो यहां पर आपको बहुत ही सोच समझ कर आंसर करना होगा। लेकिन एक बात आपको बहुत क्लियर हो गई होगी कि सर अगर आपने मैथ्स और इंग्लिश की प्रिपरेशन कर ली तो आपको डायरेक्टली 500 मार्क्स तो सिर्फ मैथ्स और इंग्लिश ही देकर जा रहा है और बाकी के जो बचे हुए मार्क्स हमारे पास हैं वो हम कवर करते हैं जनरल अवेयरनेस में, जो कि हैं हमारे 400 मार्क्स के। ठीक है सर, आगे आते हैं तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में हमें पूरा syllabus भी दिया जाता है पेपर कोड के साथ। सबसे पहला पेपर वन मैथमेटिक्स, जो कि मैंने आपको बताया, ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो हमारे पेपर वन में हमसे पूछे जाते हैं। अलजेब्रा हमसे पूछा जाता है, matrix and determinants, trigonometry, analytical geometry of two and three dimensions, differential calculus, integral calculus and differential equations, vector algebra, statistics and probability, right. अब इनमें से भी कुछ टॉपिक्स जो होते हैं सर, तो कुछ टॉपिक्स तो हमने जनरल पढ़े हुए होते हैं, क्योंकि जो नॉन मैथ्स स्टूडेंट होते हैं उनका यही कंसर्न होता है कि हम मैथ्स को कैसे कवर करें। तो नॉन मैथ्स स्टूडेंट्स के लिए बस मैं एक ही सजेशन देना चाहूंगा कि जो टॉपिक्स आपने जेनेरिक मैथ्स में पढ़े हुए हैं नाइन्थ या टेंथ तक, आप उन टॉपिक्स को इजीली उठा सकते हैं, राइट। जैसे अलजेब्रा हो गया या फिर ट्रिग्नोमेट्री हो गई या फिर प्रोबेबिलिटी हो गई, इन सारे क्वेश्चंस को आप देख सकते हैं, इस पूरे syllabus को भी इजीली कवर कर सकते हैं। और जो मैथ्स बैकग्राउंड से हैं उनके लिए तो फिर ये एक बहुत ही एडेड एडवांटेज होता है। बट नॉन मैथ्स स्टूडेंट्स के साथ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप एनसीईआरटी को अपना बेस बनाइए और जो भी जेनेरिक टॉपिक्स हैं उनको कवर करते हुए चलिए। ठीक है सर, नेक्स्ट पेपर हमारा आता है पेपर टू, जिसमें आता है जनरल एबिलिटी टेस्ट। और जनरल एबिलिटी टेस्ट में पहला पार्ट जो हमारा होता है पार्ट ए, वो होता है इंग्लिश का, और मैक्सिमम मार्क्स जो इसको अलॉटेड है वो है 200 मार्क्स। तो जैसा कि हमने देखा four marks for right answer, 50 question, 200 marks, right sir. अगर मैं इसमें syllabus की बात करूं तो एक बेसिक syllabus इन्होंने दिया हुआ है, कुछ भी पर्टिकुलर टॉपिक्स डिफाइन नहीं किए हैं यहां पर। रादर उन्होंने ये बताया हुआ है कि यहां पर हमने syllabus डिजाइन किया है इस तरीके से ताकि हम कैंडिडेट की इंग्लिश की जो अंडरस्टैंडिंग है उसको समझ सकें और बेसिक यूसेज जो इंग्लिश का होता है वो हम समझ सकें, ताकि अगर आप कभी आगे चलकर जाते हैं और इंग्लिश का यूसेज आप करते हैं तो आप हर व्यक्ति से कनेक्ट कर सकें। इंग्लिश आप सभी जानते हैं कॉमन लैंग्वेज बन चुकी है कम्युनिकेशन की। फिर आप भले ही किसी भी पार्ट ऑफ कंट्री में क्यों ना रह रहे हो, अगर आपको किसी दूसरे भाषा के व्यक्ति के साथ कनेक्ट होता है तो इंग्लिश इकलौता ऐसा माध्यम है जो हमें वो you know एक बैरियर को खत्म करने में हेल्प करता है। इसीलिए इनका मेन फोकस होता है कि हर व्यक्ति को एक जनरल लेमैन इंग्लिश आनी चाहिए। कई सारे हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स का ये कंसर्न भी होता है कि सर इंग्लिश हम कैसे करें, कैसे सीखें। But one thing I want to tell you कि एसएसबी इंटरव्यू जो भी होते हैं आपके, वो सब इंग्लिश में होते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको बेसिक इंग्लिश तो सीखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी ही। और ये जेनरिक इंग्लिश होती है, जैसे basic grammar, vocabulary, comprehension, cohesion in extended text, और ये सारी चीज़ें वो देखते हैं कि प्रीसी राइटिंग, समरी राइटिंग, और ये सारी चीज़ें वो देखना चाहते हैं कि व्यक्ति किस तरीके से एक जेनरिक इंग्लिश के बारे में जानता है कि नहीं जानता है। ठीक है सर, नेक्स्ट हमारा आ जाता है जनरल नॉलेज का टेस्ट। ठीक है, एक हो गया इंग्लिश, जीएटी के पेपर में दो पार्ट्स आते हैं, इंग्लिश और general knowledge test. General knowledge test में बेसिकली वो सारे बेसिक टॉपिक्स के ऊपर फोकस करते हैं, जैसे physics, chemistry, general science, social studies, geography and current events.
अगर मैं फिजिक्स की बात करूं तो इसका syllabus कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बड़ा होता है और फिजिक्स की जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी कहीं ना कहीं हमसे बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। जैसे आप फिजिक्स का syllabus देखें तो physical properties of states and matter, mass, weight, volume, density, motion के बारे में वो बात कर रहे हैं, हीट इफेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, मेजरमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, ग्रेविटेशन की बात हो रही है, नेचुरल एंड आर्टिफिशियल मैग्नेट्स के बारे में हो रही है, स्टैटिक करंट, इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बात हो रही है, pendulum, pulleys, siphon, levers, almost all the important concepts of physics are asked in this paper. तो फिजिक्स का syllabus कहीं ना कहीं बहुत बड़ा होता है और साथ-साथ फिजिक्स के बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस भी होते हैं, क्योंकि जनरल नॉलेज का जो टेस्ट होता है उसमें हर सब्जेक्ट की अपनी अलग-अलग वेटेज होती हैं, अ, उनके नंबर ऑफ क्वेश्चंस को लेकर। तो फिजिक्स के नंबर ऑफ क्वेश्चंस सबसे ज़्यादा होते हैं जनरल अवेयरनेस टेस्ट में। सेक्शन बी हमारे पास आ जाता है केमिस्ट्री, जहां पर वो बेसिक केमिस्ट्री की बात करते हैं, जैसे physical and chemical changes, elements, mixtures and compound, symbol, formulae, preparation and properties of hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon dioxide and gun powder वगैरह। ये सारे बेसिक जो फिजिक्स के हमारे, अ, सॉरी केमिस्ट्री के हमारे टॉपिक्स हैं उनके ऊपर ये सारे सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है सर, नेक्स्ट हम आ जाते हैं जनरल साइंस के ऊपर कि एक बेसिक साइंस की फिजिक्स केमिस्ट्री तो हो गई, एक बेसिक साइंस में मेनली यहाँ पर उनका फोकस होता है बायोलॉजी के ऊपर, राइट। बेसिक उनका होता है एनवायरमेंटल साइंस या फिर आप समझिए बायोलॉजी के ऊपर। यहाँ पर वो जो मेजर सवाल पूछना चाह रहे हैं वो ईवीएस जो हम सभी ने पढ़ा हुआ होता है, ये कहीं ना कहीं उस ईवीएस को फो-, फोकस कर रहे होते हैं कि लिविंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स क्या होते हैं, cell, tissues, growth, reproduction, human body के बारे में बेसिक नॉलेज, फूड के बारे में, राइट, और एटमॉस्फेयर के बारे में, ये सारी चीज़ें। ऑल राइट सर, नेक्स्ट हमारा आता है हिस्ट्री या फ्रीडम मूवमेंट। इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि हिस्ट्री का syllabus भी कहीं ना कहीं बहुत वास्ट हो जाता है, जहां पर वो हमसे एक लाइन लिखकर दी हुई है कि broad survey of Indian history, culture and civilization की बेसिकली एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न पूरी हिस्ट्री के बारे में फोकस होता है। और कहीं ना कहीं syllabus का मेजर फोकस जो होता है वो होता है मॉडर्न इंडिया के ऊपर कि फ्रीडम मूवमेंट, अंग्रेजों से जुड़े हुए जो भी हमने यू नो मूवमेंट किए हैं, उन्होंने क्या-क्या चेंजेस इंट्रोड्यूस किए हैं, हमने फ्रीडम स्ट्रगल में क्या-क्या अपने, अ, योगदान दिए हैं, हमारा इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल आखिर किस तरीके से अनफोल्ड हुआ है। और आगे चलकर वर्ल्ड हिस्ट्री के भी कुछ टॉपिक्स को ये छूकर आते हैं जो कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से शुरू होता है, French revolution, American revolution, Russian revolution के ऊपर आकर रुक जाता है। नेक्स्ट हमारा आता है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में भी बेसिक ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट्स हमसे पूछे जाते हैं, जैसे अर्थ, उसका shape, latitude, longitude, international date line, movement of earth, weathering and उसके अलावा chemical changes, earthquakes and volcanoes, ocean current, tides, wind, cyclone, regional geography जैसे इंडिया का क्लाइमेट हो गया और इंडिया में क्या-क्या वेजिटेशन पाई जाती है, वाइल्ड लाइफ क्या-क्या पाई जाती है, इन सारे टॉपिक्स के ऊपर फोकस होता है ज्योग्राफी के अंदर। नेक्स्ट हमारा आता है करंट इवेंट्स। तो करंट इवेंट्स में तो सर syllabus हम कुछ डिफाइन कर नहीं सकते, बस एनडीए ने ये चीज़ मेंशन की हुई है कि सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स का नॉलेज जो कि इंडिया में रिसेंट ईयर्स में हो रहे हैं और प्लस वर्ल्ड में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स हो रहे हैं, प्लस करंट पर्सनालिटीज कौन-कौन सी हैं, कल्चरल और स्पोर्ट्स के सेक्टर में हमें क्या-क्या मेजर अचीवमेंट्स देखने को मिल रहे हैं या मेजर हैपनिंग्स देखने को मिल रही हैं।
अब सवाल ये आता है कि सर हमें ज्यादा फोकस किस पे करना है, तो उस चीज का जवाब भी हमें एनडीए ने दिया हुआ है, जहां पर उन्होंने बहुत क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि out of maximum marks assign to part B of this paper, part B मतलब जनरल अवेयरनेस का पेपर, उन्होंने सेक्शंस को डिवाइड किया हुआ है कि सर 25% क्वेश्चन जो आएंगे ए से आएंगे, तो इसका मतलब क्या हुआ, 25 ऑफ 400 हमारे पास आते हैं 100 मार्क्स के क्वेश्चन, ठीक है। तो ए फिजिक्स के 100 मार्क्स के क्वेश्चन हमें पूछे जाएंगे, right, okay sir, that means around somewhere हमारे पास 25 क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है सर। पार्ट बी से 15% मार्क्स आ रहे हैं, इसका मतलब हमारे पास 60 मार्क्स हैं और 15 क्वेश्चन आ रहे हैं। पार्ट सी जो कि जनरल साइंस है उससे 10% क्वेश्चन आ रहे हैं, इसका मतलब क्या, सिर्फ हमसे 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हिस्ट्री से हमारे पास 20% आ रहा है एंड अगेन ज्योग्राफी से भी 20% ही पूछा जा रहा है, इसका मतलब ये कि सर हमसे अप्रॉक्स 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे इन दोनों सब्जेक्ट्स में से। और आखिरी में आता है करंट इवेंट्स, जिसका उन्होंने वेटेज सिर्फ 10% रखा है, इसका मतलब ये कि करंट अफेयर से भी हमें केवल 10 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि आपको जनरल अवेयरनेस से भी एक ब्रीफ आइडिया मिल जाता है कि किन पार्ट्स पे आपको ज्यादा फोकस करना है। कि सर फिजिक्स से 25 क्वेश्चन सीधे आ रहे हैं, केमिस्ट्री से 15 क्वेश्चन आ रहे हैं, हमारे पास, अ, हिस्ट्री और ज्योग्राफी से 20-20 क्वेश्चन आ रहे हैं। तो यहां पर आप अपनी प्रिपरेशन को उस हिसाब से, अ, प्लान कर सकते हैं, अपने सब्जेक्ट्स को उस हिसाब से टाइम दे सकते हैं, ताकि जब आप एग्जाम देने जाएं तो अपना वेटेज ध्यान में रखते हुए उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस दें, उसकी प्रिपरेशन को टाइम दें, ठीक है। अब सर एनडीए का एग्जाम बहुत जल्द ही आने वाला है और कई बार बहुत सारे स्टूडेंट्स के अंदर एक सवाल होता है कि सर आखिर हम अपने एनडीए के प्रिपरेशन कहां से करें, आखिर हम कौन सी रेफरेंसेस बुक्स को फोकस करें, आखिर ये वेटेज हमें कहां से मिलेगा, पीवाईक्यूज कहां से मिलेंगे, एमआईक्यूज कहां से मिलेंगे, एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन सभी सब्जेक्ट्स का एक कंपाइलेशन हमें एक जगह पर किस तरीके से मिलेगा। ये सवाल ओवर द इयर्स बहुत सारे बच्चों ने पूछा है and for that purpose only physics Wallah ने इंट्रोड्यूस की है अपनी खुद की एक book series that is Shaurya NDA NA books 2024, National Defence Academy and National, uh, Naval Academy books 2024 introduce की हैं defence Wallah physics wallah ने। और इन बुक्स का मेन मोटिव यही है कि आपका जो करिकुलम को लेकर सारा डाउट है उसे किस प्रकार से बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व किया जा सके और आपकी प्रिपरेशन को और भी स्मूथ, शानदार और जबरदस्त बनाया जा सके। सभी सब्जेक्ट्स की हमारे पास बुक्स अवेलेबल हैं, अगर आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, तो all the subject books are available for NDA NA 2024। और ये बुक्स कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, बहुत ही इफेक्टिव हो सकती हैं। वो कैसे सर? अगर आप ध्यान दें, हर चैप्टर वाइज, हर पहली चीज तो syllabus को ध्यान में रखते हुए इन बुक्स को प्रिपेयर किया गया है आपके एजुकेटर्स के द्वारा और आपकी कंटेंट टीम के द्वारा।
And chapter wise precise theory दी गई है कि चैप्टर वाइज आपको एक बेसिक थ्योरी दे दी गई है कि अगर आप बहुत वास्ट नहीं पढ़ पा रहे हैं तो एटलीस्ट आप चैप्टर वाइज बेसिक थ्योरी को तो पढ़ ही सकते हैं। उसके अलावा आपके पास प्रैक्टिस पेपर है, राइट। हर चैप्टर के एंड में आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं जहां पर आप अपनी प्रोफिशिएंसी को टेस्ट कर सकते हैं, एग्जाम्पल्स के साथ क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको लगा सकते हैं, उनके साथ आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। उसके अलावा आपके पास चैप्टर वाइज वेटेज एनालिटिक्स है और ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सर ये चीज हम कहां से ढूंढें। लास्ट फाइव ईयर के जो भी एनडीए के पेपर आए हैं हर पेपर का वेटेज एनालिसिस आपको हर चैप्टर के बाद प्रोवाइड कराया गया है और आपको बताया गया है कि इस पर्टिकुलर चैप्टर से एनडीए ने कितने सवाल पूछे हैं ओवर द इयर्स और इस पर्टिकुलर चैप्टर में एनडीए कितना इंटरेस्टेड है। एंड एट द एंड जब आपकी पूरी तैयारी हो रही होती है तो सर ऑब्वियसली एक एग्जाम लाइक प्रैक्टिस तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है एंड वो चीज होती है हमारी इसी बुक सीरीज में जो आपको प्रोवाइड की जा रही है लास्ट फिफ्टीन ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स और ओएमआर शीट के साथ। ठीक है, ये देखिए, ये फाइव ईयर का पेपर एनालिसिस की अगर मैं मैथमेटिक्स की बात करूं तो इस तरीके से हमारे फाइव ईयर्स के पेपर एनालिसिस प्रेजेंट किए गए हैं टॉपिक वाइज की बेसिक मैथ से कितने सवाल ओवर द इयर्स पूछे गए हैं, लॉगरिथम से कितने सवाल ओवर द इयर्स पूछे गए हैं, सेट्स, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, हर एक चैप्टर के हिसाब से आपको डिटेल्ड पेपर एनालिसिस मिलेगा ताकि आप अपनी तैयारी को और ज्यादा प्रिसाइज कर सकें और ज्यादा इफेक्टिव कर सकें। उसके अलावा आप जब पूरी तरीके से प्रिपेयर हो चुके हैं अपने स्टैटिक पोर्शन के साथ तो आपके लिए आता है हमारा NDA NA book mock test and PYQ कि सर आपको इस बुक में दस मॉक टेस्ट मिल रहे हैं और पांच इयर्स के पीवाईक्यू के जो पेपर एनालिसिस आपको दिया गया है पिछले पांच साल के पूरे पीवाईक्यू आपको एक ही बुक में मिलेंगे और उसके साथ साथ दस मॉक टेस्ट भी मिलेंगे जो कि कंप्लीट करेंगे आपकी एनडीए की प्रिपरेशन को। और सिर्फ और सिर्फ यहां पर आपको बुक नहीं मिल रही है, इस बुक के साथ आपको मिल रही है एक ओएमआर बुकलेट भी। इस बुकलेट के साथ आप रियल टाइम एग्जाम का फील ले सकते हैं और रियल टाइम में ओएमआर भरने की प्रैक्टिस कर सकते हैं, टाइम मैनेजमेंट कर सकते हैं। अगर आप देखें तो ओएमआर फिलिंग को लेकर बहुत से बच्चे परेशान होते हैं। कई बार आप पहली बार ओएमआर फिल कर रहे होते हैं, बहुत सारी मिस्टेक्स होती हैं, ओएमआर फिल करने में आप पैनिक हो जाते हैं। ओएमआर you know इतनी लेस स्पेस होती है कि कई बार आप गलत जगह पे सर्कल फिल कर देते हैं और उसके बाद फिर आप उसको वापस से ठीक नहीं कर सकते हैं। सो ओएमआर फिलिंग की प्रॉब्लम कई बार आती है, लेकिन अगर आप इसकी प्रैक्टिस करके ऑलरेडी जा रहे हैं ओएमआर फिलिंग में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप टाइम मैनेजमेंट कर सकते हैं कि आपने ढाई घंटे का सेट किया और आपने एक पूरा पेपर सॉल्व कर लिया। आप एग्जाम के पैटर्न से बहुत अच्छे से फैमिलियर हो जाएंगे। रियल लाइफ एग्जाम एक्सपीरियंस आप घर पर ही ले सकते हैं ओएमआर शीट को भरते हुए और अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हैं। एग्जाम का जो फोबिया और एंग्जाइटी होता है आप उसको भी खत्म कर सकते हैं कि सर कई बार हम बहुत फोबिक हो जाते हैं कि एग्जाम कैसे दूंगा, एंग्जाइटी हो जाती है या फिर मैं किस तरीके से इन चीज़ों को सॉल्व करूंगा। तो अगर आप इसकी प्रैक्टिस कर कर जा रहे हैं तो डेफिनेटली आप अपने एग्जाम को बहुत अच्छे से एस कर सकते हैं, क्योंकि कई बार होता है कि नॉलेज तो हमारे पास पूरी होती है, बट चूंकि एग्जाम में हमारे अंदर इतनी एंग्जाइटी हो जाती है, हम इतने नर्वस हो जाते हैं कि सही आंसर को भी गलत करके आ जाते हैं। तो इन सभी चीज़ों का ख्याल रखते हुए ये पीवाईक्यू बुकलेट आपको प्रोवाइड की गई है with OMR sheet, right. और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इन डेप्थ सोल्यूशन है, 48,000 से ज्यादा क्वेश्चन है, plus NDA first, first rank holder जो थे हमारे यहां से निकले थे, उनका एक डेमो वीडियो भी है, उनका एक इंटरव्यू वीडियो भी है जिसको आप देख सकते हैं और आप एक एनालिसिस कर सकते हैं कि आखिर किस तरीके से हमें अपनी प्रिपरेशन करनी है। इसमें लेटेस्ट सितंबर 2023 का सेकेंड पेपर भी इंक्लूडेड है। 10 mock test with 20 OMR sheets are available and year wise graphic representation is also provided. ये आप देख सकते हैं कि ईयर वाइज वेटेज जो मैथमेटिक्स का आया है अलग-अलग टॉपिक्स में से, वो सब भी दिया हुआ है कि सर कितना वेटेज पूछा गया है। एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आपको दिया गया है ताकि आप एकदम बढ़िया तरीके से हर टॉपिक को समझ सकें और अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे से you know, uh, plan कर सकें। ये सारी बुक्स आपके लिए अवेलेबल हैं पीडब्ल्यू के स्टोर पे, अमेजन फ्लिपकार्ट पे और all offline retail stores are also available, जहां पर आप इन बुक्स को खरीद सकते हैं, right. So friends, I hope कि एनडीए को लेकर आपके अंदर जितने भी डाउट्स थे वो सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं। एंड अगर आपके मन में कोई भी डाउट है regarding the books and preparation study material, तो वो भी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व कर दी गई है। कीप लर्निंग। अगर आपके कोई भी सजेशन या डाउट्स हैं, कमेंट बॉक्स हमेशा आपके लिए ओपन है। जय हिंद, जय भारत।